तो जितने भी लोग भाई ncrtc के SCTO और ट्रैफिक कंट्रोलर के एग्ज़ाम के अंदर में अपीयर हुए थे, उसका रिजल्ट आज डिक्लेयर हो गया है। अब बहुत सारे लोगों का ये डाउट है कि इसके बाद में क्या होगा, यानी कि what next. तो मैं आपको बता दूं कि भाई यहाँ पर जितने भी लोग मेरे साथ में जुड़े हुए थे और photonics के साथ में जुड़ कर तैयारी कर रहे थे, तो अभी तक मेरे पास में जो अपडेट्स आई है, यानी कि जिन लोगों के मेरे पास में मैसेज आए हैं वो 35% से 35 कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने मेरे पास में पर्सनली मैसेज किया है कि भाई उनका जो एग्ज़ाम है वो क्रैक हो चुका है। तो बड़ी खुशी की चीज़ है कि भाई आप लोग यहाँ पर जुड़े और आपको वो कंटेंट मिला ताकि आप लोग उससे तैयारी कर सके, क्योंकि हमारे पास में शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम था, तो उसके अंदर में जितना हमने करवाया है उससे आपने अपना बेनिफिट उठाया और डेफिनेटली आप लोगों ने एग्ज़ाम क्रैक किया है। Then you have a great potential for the exams और आगे की जो स्टेजेस होंगी उनके लिए भी आपके पास में एक पोटेंशियल होगा। तो मैं उसी चीज़ों को लेकर बात करूंगा कि मेरे पास में अब क्या करना होगा। साथ ही साथ आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में जाएंगे तो वहां पर आप लोगों को एक गूगल फॉर्म का लिंक मिलेगा। अगर आप पहले जुड़े हुए थे photonics के साथ में और आपका एग्ज़ाम क्लियर हुआ है तो आप भाई उस फॉर्म को, उस गूगल लिंक को ज़रूर भर दें ताकि मेरे पास में अपडेट रहे कि भाई आप लोगों का ये एग्ज़ाम क्लियर हो चुका है। और इसके बाद में जो प्रोसीजर होगा, जो हमारे पास में अगला जो स्टेप रहेगा, ताकि आप लोगों को टाइमली इन्फॉर्म कर दिया जाए उन सब चीज़ों को लेके। चलिए बात करता हूँ कि रिजल्ट के अंदर में कितने लोगों का क्लियर हुआ है और उसके बाद में उन्होंने अपने रिजल्ट के अंदर में क्या क्या इन्फॉर्मेशन डाली हुई है। तो जैसा कि आप इसके अंदर में देख पा रहे हैं कि जो रिजल्ट है वो 3/12/2021 को डिक्लेयर किया गया है और उसके अंदर में इन्होंने लिखा हुआ है कि 30 और 31 तारीख को जो एग्ज़ाम हुए थे उनके बारे में ये जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया गया है। तो इसके अंदर हम देखें तो टोटल भाई इसके अंदर आप नीचे जाके देखोगे तो लगभग लगभग इन्होंने 646 कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने इनका रिटर्न क्लियर किया है। तो लास्ट में हम पहुंच जाते हैं इसके अंदर में। आप भाई अपना नाम जो है वो चेक कर लेना। ये जो PDF file है वो भी मैं नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि इसके अंदर में इन्होंने लिखा है कि 646 इन्होंने यूज जो कैंडिडेट्स हैं उनको शॉर्ट लिस्ट किया है। अब इसके बाद में प्रोसीजर क्या होगा और किस तरह से आपके आगे के सिलेक्शन प्रोसीजर रहेंगे उनके बारे में मैं अभी आप लोगों से डिस्कस कर लेता हूँ। और इसके अंदर में उन्होंने ऊपर ही क्लियरली ये चीज़ मेंशन भी कर दी है कि भाई अब आप लोगों का होगा एक psycho test और psycho test के बाद में आप लोगों की होगी मेडिकल। अब ये psycho test होता क्या है? psycho test के अंदर में बेसिकली आप लोगों की जो साइकोलॉजी है यानी कि प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो वहाँ पर चेक करी जाएगी। इसके अंदर में दिया है कि document verification, psychometric test and medical examination, ये सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर करवानी होंगी। तो जो साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है इसके अंदर में आप लोगों की बेसिकली हम बात करें कि जैसे मैंने जब ये फॉर्म निकला था उस टाइम पे भी आप लोगों को मैंने इसकी इन्फॉर्मेशन दी थी कि कुछ इन्फॉर्मेशन दे देंगे आपको पहले एक पेज के ऊपर में कि भाई आप लोगों को रीड आउट करनी है, ये कुछ टाइम आप लोगों को देंगे, फिर आपको कहेंगे कि ये जो पेज है इसको आप टर्न ऑन करो, यानी कि इसको आप पलट लो और उसके बाद में कुछ अगले पेज के ऊपर में फिगर्स बनी होंगी। ये फिगर जो होती है इनके आगे कुछ नंबर्स होते हैं और वहाँ पर उनको आपको मैच करना होगा कि कौन सी फिगर के साथ में कौन सा नंबर मैच हो रहा है, यानी कि आपकी कितनी रिटेंशन पावर है वो चीज़ वहाँ पर चेक करी जाती है। साथ ही साथ उसके अंदर में कुछ हमारे पास में रीजनिंग से रिलेटेड भी टॉपिक्स होते हैं, यानी कि एम्बेडेड फिगर्स होती हैं, उनको वहाँ से निकालना। कुछ जो हमारे पास में कंक्लूजन बेस्ड होते हैं, स्टेटमेंट्स आती हैं, उनके ऊपर में क्वेश्चंस बनते हैं। यानी कि आप ये कहो कि जो हमारे पास में साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है उसका 7 से 10 दिन की हमारे पास में प्रिपरेशन होती है। अगर 7 से 10 दिन भी आप इसके अंदर में लगा दोगे, और ये केवल प्रिपरेशन से काम नहीं चलता, इसके अंदर में एक्सेस ऑफ प्रैक्टिस आप लोगों को करनी पड़ती है। जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोगों को इसका बेनिफिट मिलता चला जाएगा। अब ये कैसे आप लोगों को तैयारी करनी है उसका भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। पहले आप लोग गूगल फॉर्म जो है वो अपना फिल कर लेंगे ताकि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड कर दूं जो आपके पास में व्हाट्सअप या किसी भी मेथड के थ्रू आप लोगों के पास में पहुंच जाएगी। और कैसे इसकी तैयारी करनी है उसके बारे में भी आप लोगों को सारी मैं जानकारी दे दूंगा। साइकोमेट्रिक टेस्ट ही आपको क्लियर करना पड़ेगा, अगर ये नहीं किया तो आप समझ लो कि इस सिलेक्शन की रेस से बाहर हो गए हो। यानी कि अब जो स्टेज थी, अभी तक तो आपने अपनी एजुकेशन के बेस पे, आपने जो पढ़ा था उन सब चीज़ों के बेस के ऊपर में आपने अपने एग्जाम्स को क्लियर किया है, लेकिन अब जो साइकोमेट्रिक टेस्ट है यही डिसाइड करेगा कि अब आप लोगों का सिलेक्शन किस पे डिपेंड करता है, कि कैसे आप इस टेस्ट को क्लियर करेंगे। अब मैं एक बार बता दूं आप लोगों को कि एक बार DMRC के अंदर में वैकेंसीज आई हुई थी और उसके अंदर में 1100 लोगों ने psycho test के लिए क्वालिफाई किया था, यानी कि उनका जो रिटर्न एग्जाम था तो 1100 के लगभग उन्होंने जो टेस्ट था वो क्लियर किया था। वो उस टाइम पे वैकेंसी लगभग 699 के आसपास में थी, यानी कि 700 वैकेंसीज थी। और जब उनका साइकोमेट्रिक टेस्ट हुआ था तो केवल और केवल इसके अंदर से 150 से 200 लोग ही क्लियर हुए, यानी कि जितनी वैकेंसीज थी यहाँ पर उससे भी कम लोग मेरे पास में यहाँ पर क्लियर हुए थे। अब उन्होंने क्या किया था कि जो क्लियर नहीं हो पाए थे उन्होंने कहीं से प्रिपरेशन नहीं किया था, वो ओवर कॉन्फिडेंस होकर अपने एग्जाम के अंदर में चले गए कि psycho test है चलो देख लेंगे। तो कुछ मेथड्स होते हैं, कुछ टेक्निक्स होते हैं जिनसे आप अपने psycho test को बहुत अच्छा बना सकते हैं, बहुत अच्छे से उसको पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छे से अपने स्कोर को गेन कर सकते हैं। अब कुछ लोगों का क्वेश्चन था कि psycho test के अंदर में कितने मुझे मार्क्स लेने हैं, तो मैं यहाँ पर कहूँगा कि भाई 100 ओवर 100, यानी कि 100% आपको नंबर वहाँ पर लेने पड़ते हैं। एक भी क्वेश्चन अगर आपका गलत है तो कहीं ना कहीं आप लोगों को अपने जो सिलेक्शन है उससे दूर लेकर जाएगा। तो आप कोशिश करेंगे, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप साइकोमेट्रिक टेस्ट के अंदर में उतने निपुण होते चले जाएंगे, उतने आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता चला जाएगा। अगर आपके पास में कॉन्फिडेंस होगा तो डेफिनेटली आप इसके एग्जाम को भी क्रैक कर पाएंगे। और ये साइकोमेट्रिक टेस्ट मस्ट है अगले स्टेज के जाने के लिए, यानी कि मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। तो गूगल फॉर्म का लिंक मैं आप लोगों को नीचे प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ पर डिटेल्स आप अपने, तो नीचे आप लोगों को गूगल फॉर्म का लिंक मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ पर जाकर अपनी डिटेल्स को फिल कर देंगे ताकि हम आपको टाइमली कॉन्टैक्ट कर लें और आप अपने प्रिपरेशन को अच्छे से बूस्ट कर लें। 7 से 10 दिन की ही प्रिपरेशन आप लोगों को करनी है, यही आपके सिलेक्शन के पास में लेकर जाएगी। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में। Thank you so much. ये PDF file है वो मैं भाई नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, साथ ही साथ गूगल फॉर्म का भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आपको फिल करना है।